आप सभी लोगों का मेरे इस YouTube चैनल पर स्वागत है। आज की इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों मैं आप लोगों के लिए LLB 4th semester के question paper लेकर आया हूं। दोस्तों आज का सब्जेक्ट है property law, यानी कि संपत्ति कानून। तो आपको यह नहीं देखना है कि यह question paper BA LLB का है कि LLB का है। दोस्तों आपको अपना सब्जेक्ट देखना देखना है कि सब्जेक्ट हमारा है कि नहीं। आपके फोर्थ सेमेस्टर में property law का सब्जेक्ट है, इसलिए वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। जो इसके question paper है वह काफ़ी महत्वपूर्ण है। एग्जामिनर उन्हीं question paper को पूछता है जो महत्वपूर्ण होते हैं, और एग्जाम में 60 नंबर का पेपर पूछा जाता है जिसमें 10 क्वेश्चन दिए जाते हैं। 10 में से आपको 5 ही क्वेश्चन करने होते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन होता है 12 नंबर का। दोस्तों चलिए अब हम जानते हैं कि पहला क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। पहला क्वेश्चन पूछा गया था, सुखाधिकार से आप क्या समझते हैं, इसके प्रकार एवं आवश्यक तत्वों को बताइए। चिरभोग द्वारा सुखाधिकार क्या है। इसके बाद दोस्तों दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, रवि पचासी हजार रुपये में भूमि को बेचने की संविदा विजय से करता है और विजय ठेस पर कब्जा ले लेता है। तत्पश्चात रवि ठेस संपत्ति को मोहन को नब्बे हजार रुपये में बेच देता है। मोहन विजय के भूमि में हित से संबंधित कोई पूछताछ नहीं करता है। क्या विजय का संपत्ति पर कब्जा मोहन के हित को प्रभावित करने के लिए पर्याप्त सूचना है? रचनात्मक सूचना का विस्तार में वर्णन कीजिए। दोस्तों इसके बाद तीसरा क्वेश्चन पूछा गया था LLB 4th semester के एग्जाम में। तीसरे का ये फिक्सर्स के सिद्धांत को समझाइए। बी नंबर, किसी आजन्मे व्यक्ति के हित में दान से संबंधित नियम को समझाइए। इसके बाद दोस्तों चौथा क्वेश्चन पूछा गया था, पंजीयन अधिनियम केवल दस्तावेजों पर लागू होता है, व्यवहार पर नहीं, विवेचना कीजिए। सूरज लैंप उद्योग प्राइवेट लिमिटेड बनाम हरियाणा राज्य ए I R दो हज़ार बारह एस सी विवेचना कीजिए। यानी कि जो आपको एक केस दिया गया है इसके बारे में आपको लिखना था। इसके बाद चौथा के बाद पांचवा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, फाइव ए अभियोज्य दावा क्या है, क्या बात दायर करने का अधिकार अंतरित किया जा सकता है। बी नंबर, क्या आंशिक अनुपालन का सिद्धांत अंतरिति के हित में पूर्ण स्वामित्व का अंतरण करता है। इसके बाद छठवां क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था, यथाविधि स्टाम्पित न किए गए विलेखों की विवेचना कीजिए। क्या इस समझौते पर यथाविधि स्टाम्पित करता है? इसके बाद सातवां क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था। ए नंबर, सात पत्ता के विरुद्ध सिद्धांत क्या है? इस सिद्धांत के क्या अपवाद है? बी नंबर, संपत्ति अंतरण अधिनियम के अंतर्गत संपत्ति के अंतरण को परिभाषित कीजिए। इसके बाद दोस्तों आठवां क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, दस्तावेज के अनिवार्य पंजीयन का परीक्षण संबंधित दस्तावेज में व्यक्त की गई पार्टियों की मंशा है, विवेचना कीजिए। क्या एक काबुलियत अनिवार्य पंजीयन के बिना साक्ष्य में स्वीकार है? इसके बाद नौवां क्वेश्चन पूछा गया था, कौन से विलेखों को चिपकाऊ स्टाम्पों से स्टाम्पित किया जा सकता है? चिपकाऊ स्टाम्पों के निरस्तीकरण से आप क्या समझते हैं? इसके बाद दोस्तों दसवां क्वेश्चन पूछा गया था, दस्तावेज के पंजीयन से आपका क्या तात्पर्य है? ऐसे दस्तावेजों का वर्णन कीजिए जिनका पंजीयन वैकल्पिक है। अचल संपत्ति के संबंध में एक डिक्री पारित की जाती है जो बाद की विषय वस्तु नहीं है। स्पष्ट कीजिए कि डिक्री को अनिवार्य पंजीयन की आवश्यकता है या नहीं। दोस्तों LLB 4th semester के एग्जाम में इन्हीं 10 क्वेश्चन को पूछा गया था और आने वाले समय में कम से कम 4 या 5 क्वेश्चन इसी question paper से रिपीट किए जाएंगे और आपको इस question paper को देखने के बाद अंदाजा लग जाएगा कि एग्जाम में किस तरह के एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए, क्योंकि जो बच्चे LLB 4th semester में हैं प्रत्येक बच्चों तक यह वीडियो पहुंच सके। दोस्तों आपको किसी भी सब्जेक्ट के question paper की ज़रूरत है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।